नमस्कार किसान साथियों, मैं आपका दोस्त नरेंद्र पोरवाल आपके अपने YouTube channel desh ki Saan hamare kisan में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि किसान भाई अभी सूखे का संकट का सामना कर रहे हैं, सोयाबीन की फसल मुरझा रही है, इसके ही विपरीत पिछले वर्ष अति वर्षा का सामना करना पड़ा था, जिसमें किसान भाइयों की फसलें काफ़ी खराब हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा क्वालिटी और उत्पादन प्रभावित हुआ था और किसान भाइयों को सोयाबीन की फसल में काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ था। पर मध्य प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार की एक योजना है प्रधानमंत्री फसल Bima Yojana, जिसमें कि किसान भाइयों ने जिन्होंने बीमा कराया था उनके लिए एक बहुत ही सुनहरा अवसर और एक काफ़ी खुशखबरी वाली खबर इस वीडियो में आने वाली है, क्योंकि किसान भाइयों को अभी फसल बीमा 2022 का जो है वह मिलने वाला है। तो कितना मिलेगा, कब मिलेगा, क्या है पूरा अपडेट जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें। वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक शेयर करें ताकि वह भी इस जानकारी का लाभ ले सके और हमारी मेहनत सफल हो। और खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित और किसानों से जुड़े सभी मुद्दों की जानकारी को जल्दी से जल्दी प्राप्त करने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और पास में लगा घंटी का बटन भी जरूर दबा दें, जिससे हम जो भी जानकारी की वीडियो डालेंगे वो बिना देरी के आप तक सबसे पहले पहुंच जाएंगे। तो आइए जानकारी शुरू करते हैं। किसान भाइयों, किसानों से जुड़े मुद्दे की सभी जानकारियां सबसे पहले हमारा चैनल ही उपलब्ध कराता है, तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहें। और अभी का ताज़ा अपडेट यही है, shivraj singh chauhan ने अपने ऑफिशियल ट्विटर से यह जो है ट्वीट किया है कि 6 सितंबर को 19 लाख किसानों के खाते में 4500 करोड़ रुपए की राशि है वह फसल बीमा के रूप में ट्रांसफर की जा रही है, जिससे कि किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा राहत मिलेगी। उन्होंने साथ में यही किया कहा है कि किसानों के हर दर्द में मैं उनके साथ हूं और उनको उस दर्द से बाहर निकालने में उनकी पूरी मदद करूंगा। मध्य प्रदेश के किसानों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ा अपडेट है, जिसमें कि 6 सितंबर जो कि आने ही वाला है, उसमें 19 लाख ऐसे किसान हैं जिनका बीमा करवा रखा था और उनका नुकसान हुआ था, उनके खाते में पूरे 4500 करोड़ रुपए की राशि अंतरण होने वाली है, ट्रांसफर होने वाली है, जिससे कि जो खामियाजा उन्होंने पिछले वर्ष भुगता था, उनको जो फसल में नुकसान हुआ था, उसकी राहत अब उन्हें मिलने वाली है। चाहे राहत देर से आई पर देर से आओ पर दुरुस्त आओ, ऐसी कहावत है। चाहे सरकार ने पिछले साल बीमा करवाया था, पिछले साल नुकसान हुआ था और इस साल भी अगर डाल रही है तो किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा राहत मिलने वाली है। इसमें आगे जाकर कुछ सुधार करना चाहिए और तत्काल राहत देनी चाहिए, पर अभी जो चल रहा है वो ठीक चल रहा है। तो किसान साथियों, ये था पूरा अपडेट, जिसमें कि किसान भाइयों ने काफ़ी ने फसलें नष्ट हो गई थी, जिससे काफ़ी ज़्यादा दुखी थे और उनको अब राहत मिलने वाली है। अब उसकी लिस्ट अगर आएगी आगे जाकर कि किस किसान को कितना मिलने वाला है, जिलेवार ग्राम वाइज लिस्ट आएगी तो वह भी हम डालेंगे। साथ ही साथ किन किसानों को किन जिलों में कितनी राहत प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, प्रति बीघा के हिसाब से आती है, और कब कब बैंक में आ जाएगी, पूरी जानकारी लेकर हाजिर होंगे। तो आप तब तक चैनल को सब्सक्राइब करो और यह जानकारी सबसे पहले जानकर आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। इसके अलावा आपके कोई सवाल या सुझाव हो तो वह भी कमेंट में ज़रूर बताएं, जिससे हम आपके सवालों के जवाब भी देंगे। आपके कोई सुझाव होंगे तो वह भी ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक पहुँचाने का प्रयास करेंगे। वीडियो को पूरा देखा है तो जय हिंद कमेंट जरूर करें, जिससे हमें पता चल सके कि कौन कौन किसान भाई हमारी जानकारी को पूरा अंत तक देखते हैं। बाकी चैनल पर खेती से संबंधित, मंडी भाव से संबंधित, किसानों से जुड़ी योजना से संबंधित, फसल बीमा से संबंधित सारी अपडेट हमने वीडियो के माध्यम से डाल रखी है, आप वह भी जाकर देखें, उन्हें भी लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।